टाक्स जुड़ी परिशानियों से आपके कारोबार का पूरा विवरन तयार करने तक बिग ब्लेस हर कारोबारी की खुशियों की चाबी, खुशियों की अपनी दुकान से गर्मी आ गई है, देश के विभिन राज्यों के मंडियों में गेहूं के दाम में जबदस उस्चाल देखा जा रहा है देश में सबसे जादा रखबे में बोई जाने वाले और सबसे जादा मातरा में खपत होने वाले अनाज में गेहूं का नाम सबसे पहले आता है साथ ही ये खादे पूर्ती निर्यात उतपाद में भी एहम स्थान रखता है मंडी बजार में पिछले कुछ समय से गेहूं की मांग और आवक बढ़ने से गेहूं के दाम में तेजी देखने को मिल रही है जहां एक तरफ गेहूं की अंपुर्णा क्वालिटी का भाव 2400 रुपए यानि की 2400 रुपए तक देखा गया है वहीं शर्बती गेहूं का भाव 30000 रुपए के पारिये पहुझ गया है जिसे 4000 तक जाने का भी आंकलन किया जा रहा है गेहूं के अच्छे दाम पर विक्रिया होने पर किसानों को रहत मिली है क्योंकि काफी लंबे अर्शे के बाद उन्हें अपनी फसल की अच्छी और वास्त्विक कीमत मिल पा रही है वही फसल वेपारियों का कहना है कि शेत्री स्तर पर गेहूं की खरीदारी बढ़ने से अच्छी कॉलिटी के गेहूं उच्छे दाम में असानी से विक्रिये हो जा रहे हैं नहीं आश्च्छे रे करने वाली बात ये है कि मंडी में गेहूं के भाव में महज एक दिन के अंत्काल में सौर पेपरति कुइंटल की बढ़त देखी गई है तो बड़ी खबर में अभी बस इतना ही और बड़ी अपडेट्स के लिए आपने रहे हैं मार्के टाइम्स ट्रीवी के साथ मुझे दीजे जाज़त नमशकार के हर बिल को बनाने और उसका हर हिसाब रखने तक बिग ब्लेस हर कारोबारी की खुशियों की चाबी खुशियों की अपनी दुकान